नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल anokhe upaye में। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो anokhe upaye चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही सबसे पहले हमारा वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शादी ब्याह के समारोह में या घर के भोजन के बाद पान खाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। ऐसा सिर्फ इसके स्वाद की वजह से नहीं है, बल्कि इसमें कई औषधीय गुण भी हैं जो कई रोगों से छुटकारा दिलाते हैं। पान का पत्ता एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है। छोटी-मोटी चोट लगने पर या खरोंच आने पर पान का पत्ता बांधने से फ़ायदा होता है। चोट जल्दी ठीक होती है। अगर ब्रोंकाइटिस की समस्या है तो पान के सात आठ पत्तों को दो कप पानी में उबालें, साथ ही चुटकी भर नमक और आधा चम्मच चीनी मिलाएं। जब पानी उबलते हुए आधा रह जाए तो इस पानी को ठंडा करके दिन में तीन चार बार पिएं। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर कफ जम गया है तो उसमें भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। शरीर में खुजली की समस्या है तो पान के पत्ते उबालकर इस पानी से नहाएं, काफ़ी राहत महसूस करेंगे आप। मसूड़ों के लिए वरदान है पान का पत्ता। अगर आपके मसूड़े कमज़ोर हैं या मसूड़े से खून आता है तो आप सुबह उठकर और रात को सोने से पहले पान के पत्ते पानी में उबालकर इस गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालकर ब्रश करने के बाद इस पानी से कुल्ला करें। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आप पान का पत्ता चबाते हैं तो इससे भी आपको भरपूर लाभ मिलेगा। लेकिन बने हुए पान का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें चूना, सुपारी और मिठास होती है जो दांतों को नुकसान पहुंचाती है। तो दोस्तों, ज़रूर अपनाएं ये उपाय और अपने मसूड़ों को स्वस्थ बनाएं। दोस्तों, अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।